हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Seema Mishra, Seema ki diary and blog में आप सबका वेलकम है। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी recipe है malai kofta, लौकी का malai kofta आज हम बनाए हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए कितना टेस्टी लग रहा है देखने से ही। और आइए देखते हैं कि हमने इसको कैसे बनाया है। तो यहाँ पे हमने एक लौकी ले ली है, एकदम पतली सी लौकी लेनी है जिसमें बीज बिल्कुल ना हो, और उसको अच्छे से छील लेना है। देखिए यहाँ पे हमने छील लिया है, बिल्कुल भी बीज नहीं होनी है। और इसको जो मोटा वाला होता है कद्दूकस, उसी से कद्दूकस करना है, पतला एकदम बारीक वाले से नहीं करना है। देखिए हम लच्छे लच्छे की तरह अच्छे से कर रहे हैं। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे और नमक डाल करके मिक्स करके इसको हम आधे घंटे के लिए रख देंगे। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है हमारा कोफ्ता। तो हम चल रहे हैं। अब हम यहाँ पे देखिए आठ दस काजू ले लिए हमने, इसको पहले से भिगा के रखा था और इसको हम ले लिए हैं। इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच के लगभग मूंगफली के दाने। इससे हम ग्रेवी तैयार करेंगे। आज की हमारी recipe जो बनेगी, न लहसुन न प्याज न टमाटर बिना बनेगी। तो यहाँ पे हम अदरक डाल देंगे, दो टुकड़े छोटे छोटे हैं, और एक हरी मिर्ची हमने ले लिया है, उसको हम काट करके डाल देंगे। फ्रेंड्स हरी मिर्ची ये तीखी वाली है, आप जितना भी तीखा खाना पसंद करें उस हिसाब से ले सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम डाल देंगे आधा चम्मच के लगभग जीरा और इसका हम अच्छे से पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा इसका पेस्ट तैयार हो गया है। फ्रेंड्स अगर ऐसे पेस्ट आप डालेंगे तो एकदम क्रीम टेस्ट आएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, क्रीमी टेस्ट रहता है इसको डालने से। और यहाँ पर हम लौकी जो रखे थे नमक डाल के, उसको हम अच्छे से निचोड़ लेंगे। देखिए कितना पानी निकल जा रहा है। यही अगर हम पहले से नमक डाल के नहीं रखते हैं तो बहुत सारा पानी हो जाता है, उसमें बेसन बहुत ज़्यादा डालना पड़ता है और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता टेस्ट। ये पानी हम फेंकेंगे नहीं, हम मसाले में ऐड कर लेंगे। और देखिए लौकी हम यहाँ पे निकाल लिए हैं और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच बेसन। फ्रेंड्स पहले हम दो चम्मच ही डालेंगे, उसके बाद देखेंगे कि अगर और ज़रूरत पड़ेगी तो और डालेंगे, नहीं तो दो चम्मच ही डालेंगे बेसन हम। यहाँ पे हम डाल दिए हैं लाल मिर्ची पाउडर आधा चम्मच के लगभग। आप जितना भी तीखा खाना पसंद करें उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। और यहाँ पे अब हम डाल देंगे धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर डाल देंगे हम। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही देखने में तो बहुत ही अच्छा लगता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इस तरह से अगर आप बनाएंगे लौकी के कोफ्ते। और यहाँ पे हम डाल देंगे गरम मसाला, गरम मसाला यहाँ पे हम डाल दिए हैं। और अब हम डाल देंगे सब्जी मसाला। देखिए सब्जी मसाला आधा चम्मच हमने यहाँ पे डाल दिया है। आप जो भी मसाला खाना पसंद करते हो, किचन किंग मसाला, सब्जी मसाला, छोले मसाला, क्योंकि ये सब मसाले तेज़ होते हैं, अच्छा टेस्ट रहता है, तो इसको डालने से बहुत अच्छा रहेगा। यहाँ पे हम डाल दिए आधा चम्मच अजवाइन।
अजवाइन ज़रूर डालें, अजवाइन डालने से टेस्ट बहुत अच्छा लगता है कोफ्ते में। और इसको हम हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक अभी हमें इसमें बिल्कुल नहीं डालना है, पूरा मिक्स करने के बाद ही हम इसमें नमक डालेंगे। तो देखिए हमने मिक्स कर लिया है, थोड़ा सा बेसन हमें और डालना पड़ेगा, एक चम्मच बेसन हम और डालेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए एक लौकी थी, उसमें हम तीन चम्मच ही बेसन डालेंगे। और यहाँ पे हम डाल देंगे मीठा सोडा, आधा चम्मच से भी थोड़ा कम ही रहेगा मीठा सोडा। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब बिल्कुल तेल हमारा गर्म हो जाए कढ़ाई में, तब हम इसमें डालेंगे नमक, क्योंकि नमक डालने से और गीला ही होने का डर रहेगा, तो इसलिए पहले नहीं डालेंगे। और ऐसे छोटी-छोटी हम इसकी गोली बनाएंगे, लेकिन अभी पहले हम इसमें नमक डालेंगे। फिर अब हम डालेंगे स्वाद के अकॉर्डिंग नमक, जितना भी आपको पसंद हो उतना नमक आप डाल सकते हैं, कम ज़्यादा। नमक इसमें थोड़ा कम ही डालना है, क्योंकि लौकी में हम पहले से ही नमक डाल रखे थे। और ये हमारा जो पेस्ट था इसको हम एक बाउल में निकाल लिए हैं। और अब हम चल रहे हैं इसको बनाने के तरफ, कैसे बनाना है। तो यहाँ पर हमने देखिए कढ़ाई में तेल रख दिया है गर्म होने के लिए। तेल हमने रख दिया गर्म होने के लिए। थोड़ा हम इसमें सरसों का तेल लेंगे, थोड़ा हम लेंगे रिफाइंड ऑयल, दोनों मिक्स करके बनाएंगे। और जब तक तेल गर्म हो रहा है तब तक हम इसके अच्छे से कोफ्ते बना लेंगे अपने। ये देखिए ऐसे ही हम सारे बना लेंगे। और इसको अब हम फ्राई करेंगे फ्रेंड्स। इसको फ्राई करते समय बहुत सावधानी रखनी पड़ेगी, क्योंकि इतने सॉफ्ट होते हैं। और ये भी ध्यान रखें कि मीठा सोडा इसमें ज़्यादा ना डालें, बहुत कम डालें, बहुत हिसाब से थोड़ा सा ही डालें, क्योंकि ज़्यादा डालने पे बहुत ज़्यादा फूल जाएंगे तो और ज़्यादा फटेंगे। देखिए इसको हम डाल रहे हैं और इतना हल्के हाथ से इसको हमें चलाना है, क्योंकि इतने सॉफ्ट होते हैं ये, चाहे पनीर के हों चाहे ये लौकी के हों, कोफ्ते बहुत सॉफ्ट होते हैं। तो इसको जब भी बनाएं तो इसको बहुत ही आसानी से बहुत धीरे-धीरे चलाएं, चम्मच की सहायता से चलाएं। और जब भी चलाएं, जब चलाएं कि जब नीचे से एक साइड से बिल्कुल सिक जाए, लाल लाल दिखने लगे तब चलाएं। देखिए थोड़ा थोड़ा सा हमारा ये सिक चुका है। ये देखिए नीचे की साइड अब ये सिक चुका है। अब हम इसको चलाएंगे। आप चम्मच की सहायता से या चाकू से, जिससे भी आप चलाना चाहें, लेकिन बहुत सावधानी से चलाना रहेगा। तो देखिए इसको हम बहुत ही आराम से चलाएंगे और धीमी आंच पर हम इसको पकाएंगे, क्योंकि अगर हम गैस का फ्लेम तेज़ कर देंगे तो ये ऊपर से तो देखने में सिक जाएंगे, अच्छे से फ्राई हो जाएंगे, लेकिन अंदर कच्चा रहने का डर रहेगा। तो इसीलिए मीडियम आंच पर ही इसको हम फ्राई करेंगे कोफ्तों को। और ऐसे ही चलाते हुए, बहुत ज़्यादा हमें इसको चलाना भी नहीं है। कढ़ाई को ही आप हिला सकते हैं, अगर आप हिलाना चाहें तो कढ़ाई को भी हिला सकते हैं। और देखिए चम्मच से हम इसको ऐसे चलाते हुए अपना फ्राई कर लेंगे। एक साइड देखिए फ्राई हो चुकी है, हमारा पूरा फ्राई हो चुका है कोफ्ता। अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में।
ये देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। और अब हम इसमें डालेंगे लौंग और बड़ी इलायची। डालेंगे हम। तेल हमारा पहले से ही गर्म था, हम बिना लहसुन प्याज की बना रहे हैं सब्ज़ी। तो यहाँ पे हम डाल दिए हैं दालचीनी, एक हरी मिर्ची काट करके हमने डाल दिया है, आधा चम्मच जीरा डाल दिया है। और अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच मेथी। आपको पसंद हो मेथी दाना तो डालें, ना पसंद हो तो बिल्कुल ना डालें। और यहाँ पर अब हम ऐड करेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर वाला चम्मच थोड़ा छोटा है, इसीलिए एक चम्मच इसको हम डालेंगे और अच्छे से हम इन मसालों को मिक्स कर लेंगे। देखिए अच्छे से इन मसालों को मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे जो हम पेस्ट बना करके रखे थे उसको हम डाल देंगे। देखिए इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए अच्छे से जब ये मिक्स हो जाएगा। और फ्रेंड्स जो हम पानी निकाल करके रखे थे लौकी का, वही हम इसी वाली कटोरी में डाल करके फिर डाल देंगे, क्योंकि कटोरी में भी पेस्ट लगा था, जो हम काजू का पेस्ट बनाए थे वो लगा था, वही पानी हमने डाल दिया। यहाँ पे हम डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आता है और खाने में तीखी बिल्कुल नहीं होती है। और थोड़ा सा पानी हम यहाँ पर और डालेंगे क्योंकि ग्रेवी हमारी गाढ़ी लग रही थी। अब हम डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और यहाँ पर डाल देंगे हम थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा किचन किंग मसाला डाल दिए हैं। और हमारी देखिए सब्ज़ी अच्छे से उबल चुकी है। अब हम इसमें थोड़ा सा कस्तूरी ला कस्तूरी मेथी डाल देंगे। ये देखिए, और अच्छे से सब्ज़ी हमारी उबल चुकी है ग्रेवी। अब हम चल रहे हैं इसको सर्व करने के लिए। तो प्लेट में हमने देखिए पहले ग्रेवी निकाल दिए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे कोफ्ते। बहुत ही टेस्टी कोफ्ते बने थे फ्रेंड्स, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने कोफ्ते इसमें डाल दिए हैं। अब इसके ऊपर से हम थोड़ी सी ग्रेवी और डालेंगे। ये देखिए थोड़ी थोड़ी ग्रेवी हम और डालेंगे। इसके ऊपर से हम थोड़ी सी डालेंगे मलाई। देखिए बहुत ही सॉफ्ट कोफ्ते बने हैं। देखिए, और प्लीज़ फुल वॉच करिएगा, सपोर्ट करिएगा। Thank you.